Hello बच्चों, लेट से इसकों, इसकों आपको ग्राफ दे रख का तो बताना कि इन में से कौन सा आपके पास ओप्शन सही है तो यहां पर पर दो की कॉंसेप्ट लेखे अपने पास की कॉंसेप्ट तो आपके प्रास होगा सिंपल इमेज फोरमेशन image formation by lens by lens तो आप अब देखें आपको variation दे रखा है तो यह तो होगी आपके पास y axis और इधर क्या होगे x axis होगे आपके पास तो यह कि इधर आपके पास object है तो object distance को अपन u से लिखते हैं और image distance को अपन v से लिखते हैं तो इस वाले graph में एक चीज़ clear हो रही है कि आपके पास इस वाले point को देखें हैं यहनिकि object आपका 20 cm पर इमेज भी कहा पर बन दी है 20 पर बन दी है इसका मतलब object आपका यह तो fix है कि कहां पर रखा है center of curvature पर center of curvature क्योंकि अगर object आपका center of curvature पर इमेज भी कहां बनती है just om तो इसके अपरोडिग इस प्यांट से कह सकते हैं आपको हम से अपके पास है center of curvature बाहि़िखे तो इसका क्या हुआ कि अगर आपके पास image center of curvature बनती है he created Soire आपके पास किया है यहां पर object रखा माल जिए center of curvature बर तो center of curvature कितना तरह 2F होता है और object distance को अपन किसे लिखते है यू से लिखते है तो यहां पर देखिए इन दोनों को compare करें तो इनकी 2F की value किसके बराबर रही है यू के बराबर इसका मतलब 20 cm तो f कितना हो देख आपके 10 cm तो इसका मतलब आपके पास जो raise है वो कैसे जारी है center of curvature से निकली और image भी उसने कहां पर बना दी वापिस आपके पास तो यह तो बता चलेगा इसका focus कितना होगा आपके पास 10 cm होगा focus कितना है 10 cm और आपके पास lens कैसा converging lens है तो यहां पर विल्दा option देख लेते हैं आपके पास focal length देख एक में 10 cm देखिए है तो यहनिकि आपके पास answer देखा जाए तो option number 8 that is converging and focal length कितना होगा 10 cm और आपके पास का hope you understood well best of luck